अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम चैलेंज नंबर 12 देखने जा रहे हैं। चैलेंज नंबर 12 क्या है? Ask for two number two number हमने सबसे पहले यूज़र से लेना है, फिर क्या करना है? If the first number is larger than second, अगर जो पहला नंबर हुआ वो लार्जर हुआ सेकंड से तो डिस्प्ले कर दो सेकंड नंबर फर्स्ट में। तो इसके बाद जो है वो सेकंड नंबर पे हमने क्या करना है, फर्स्ट नंबर जो होगा वो डिस्प्ले करा देना है, ठीक है। अगर ये कंडीशन ट्रू हुई तो फिर आगे क्या कह रहा है, अदरवाइज अगर ये कंडीशन ट्रू ना हुई तो अदरवाइज क्या करना है, show that first number first में करा देना है डिस्प्ले, और जो सेकंड नंबर होगा वो सेकंड नंबर पे डिस्प्ले करवा देना है। तो सबसे पहले हमने क्या लेना है, यूज़र से दो नंबर लेने हैं। तो क्या किया, वेरिएबल बनाया num one is equal to, सबसे पहले टाइप कास्ट किया इंट में, फिर हमने क्या किया कि इनपुट फंक्शन यूज़ किया, फिर हमने क्या किया कि इंटर फर्स्ट नंबर, सबसे पहले हमने क्या किया कि फर्स्ट नंबर लिया यूज़र से, वो नंबर लेने के बाद हमने इसी को कॉपी करके सेकंड नंबर लेना है ताकि टाइम बच जाए। तो यहाँ से हमने एंटर किया, एंटर करने के बाद हमने नम टू कर दिया, ठीक है, नम टू किया और यहाँ पर हमने सेकंड नंबर लिख दिया। यहाँ तक हमारा हो गया कि हमने दो नंबर जो हैं वो ले लिए। इसके बाद जो है वो हम हमने क्या करना है, कंडीशन लगानी है। कंडीशन ऑटोमेटिकली हमें क्या कह रहा है कि if the first number is larger than second, तो हमारे दिमाग में ऑटोमेटिकली आना चाहिए कि यहाँ पर क्या आ रहा है, कोई कंडीशन यूज़ हो रही है। तो कंडीशन यूज़ हो रही है तो हम Python में कंडीशन में क्या यूज़ करते हैं, इफ़ और एल्स यूज़ करते हैं। अगर ये वाली कंडीशन ट्रू ना आई तो ये वाली एल्स वाली होगी। तो ऐसे ही हम क्या करेंगे, इफ़ लगाएंगे, इफ़, फिर हम क्या करेंगे, नम वन जो है क्या कह रहा है, num one is greater than num two हुआ। अगर नम वन नम टू के ग्रेटर हुआ तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, डिस्प्ले कराएंगे सेकंड नंबर। क्या कह रहा है, if the first number is larger than second, if the first number is larger than second, display कर दो सेकंड नंबर पहले, प्रिंट कर दो सेकंड पहले, एफ हम करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर हम लिखेंगे पहले सेकंड लिख देते हैं, फिर हम ब्रैकेट में वेरिएबल डालते हैं नम टू और इसके बाद कोमा डाल के हम करते हैं फर्स्ट, फिर हम इसमें क्या करते हैं नम टू कर देते हैं।
ठीक है, नम वन कर देते हैं क्योंकि वो नम वन जो है वो कह रहा है कि फर्स्ट सेकंड पे डिस्प्ले कराना है। तो पहले क्या कह रहा था, अगर जो है कंडीशन नम वन जो है वो ग्रेटर देन नम टू हुई, यानी पहला जो नंबर है वो ग्रेटर देन दूसरे के हुआ, तो पहले जो सेकंड वाला होगा वो आपने डिस्प्ले करवा देना है पहले, फिर इसके बाद जो है वो फर्स्ट वाला नंबर डिस्प्ले कराना है। अगर वो कहता है अगर ये कंडीशन ट्रू ना हुई तो फिर हम कैसे करेंगे, अगर कंडीशन ट्रू ना हुई तो क्या कहता है, इफ़ ये वाली कंडीशन ट्रू ना हुई तो हम क्या करेंगे, एल्स पे जाएंगे। एल्स पे जाने के बाद हम क्या कह रहा है कि सबसे पहले उसको पहला नंबर डिस्प्ले करा दो और पहला नंबर डिस्प्ले कराओ और इसके बाद जो है वो सेकंड नंबर डिस्प्ले कराओ। तो इसी को हम कॉपी करते हैं और यहाँ पर पेस्ट करते हैं और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे कि फर्स्ट नंबर वाला पहले आ जाएगा और ये सेकंड वाला जो है वो क्या कह रहा था बाद में आ जाएगा। तो ये सेकंड वाला हम क्या करेंगे, इसको बाद में लिख दिए। उम्मीद है आपको कंडीशन ये दोबारा रिपीट करता चलूँ। सबसे पहले हमने यूज़र से दो नंबर लिए, दो नंबर लिए, इसके बाद हमने कंडीशन लगाई है अगर पहला नंबर जो है वो ग्रेटर देन दूसरे को हुआ तो हमने क्या डिस्प्ले कराना है कि दूसरा नंबर पहले, फिर इसके बाद पहला नंबर, फिर इसके बाद एल्स पे क्या करना है, एल्स पे करना है कि पहला नंबर पहले और दूसरा जो है वो दूसरे नंबर पे। अब कंपाइल करके देखते हैं कि क्या हमारा ये ठीक हो रहा है कंपाइल। सबसे पहले यूज़र टेन दिया है, इसके बाद ट्वेंटी दिया है। अब देखते हैं क्या कह रहा है। तो पहला जो है वो नम वन जो है वो ग्रेटर देन टेन जो है वो ग्रेटर देन ट्वेंटी है। कंडीशन फॉल्स, कंडीशन फॉल्स हुई तो हमारे पास क्या आया, एल्स पे आ गया। एल्स पे आने के बाद हमारा जो फर्स्ट नंबर है वो क्या आंसर है, टेन। तो पेन टेन जो है पहले डिस्प्ले हो रहा है, फिर इसके बाद जो दूसरा है, दूसरा कौन सा ट्वेंटी, ट्वेंटी जो है वो दूसरे पे हो रहा है। सो उम्मीद है ये वाला आपको समझ आ गया होगा कि कैसे हुआ है। Thank you so much. आगे जो है।